ॐ मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्षाय मंगलाय तनो हरि। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेश्वरं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिर्भिर्ध्यानगम्यं वंदे विष्णु भवभैरं सर्वलोकैकनाथनं सर्वलोकैकनाथनम्। ॐ विष्णुवे नमो नमः। आवाहयामि, स्थापयामि, पूजयामि, नमस्कारं समर्पयामि। सत्यनारायण व्रत कथा का श्रवण करते हुए प्रथमो अध्याय। एकदा मनुयः सर्वे सर्वलोकहिते रतः सुरम्य नैमिषारण्ये गोष्ठिः चकुर्मनोरमः। तदन्तरे महातेजा व्यासो शिष्यो महायशा। सूतः शिष्यगणैरुक्तं समायतो हरिस्मरणम। एक बार सबका हित चाहने वाले मुनिगण रमणिक नैमिषारण्य वन में एकत्रित हुए। अट्ठासी हजार मुनि एकत्रित हुए थे। उसी समय महा तेजस्वी व्यास जी के शिष्य श्री सूत जी अपने शिष्य गणों के साथ भगवान का स्मरण करते हुए वहां पधारे। सब शास्त्रों के ज्ञाता श्री सूत जी को आते देख कर शौनकादिक ऋषिगण उठकर खड़े हो गए। सभी धर्मों के ज्ञाता श्री सूत जी को शौनकादिक ऋषियों ने साष्टांग नमस्कार किया। इसके पश्चात शौनक आदि मुनियों द्वारा दिए हुए आसन पर सब शिष्यों सहित सूत जी बैठ गए। इसके बाद शौनक आदि मुनियों ने सूत जी से विनय पूर्वक हाथ जोड़कर पूछा कि इस कलयुग में मनुष्य में हरि भक्ति किस प्रकार होगी, क्योंकि कलयुग के प्रभाव से मनुष्य वेद विद्या में विहीन होकर पाप कर्म में संलग्न होंगे। इस कलयुग में कम आयु वाले मनुष्य रहेंगे जिन्हें नाना प्रकार की पीड़ा होगी। पुण्य बड़े परिश्रम से प्राप्त होगा, जिससे कोई पुण्य नहीं करेगा। पुण्य नष्ट होने से पीड़ा में और पाप में प्रवृत्ति होगी। इससे तुच्छ विचार वाले मनुष्य अपने वंश सहित नष्ट हो जाएंगे। थोड़े समय में पुण्य प्राप्त हो ऐसा कोई उपाय बताइए। शास्त्रों की मानता है कि मनुष्य जो पाप या पुण्य करता है वह उसका भागीदार होता है।
पुण्य का उपदेश हृदय कपट रहित निष्पाप यह चार प्रकार के मनुष्य भगवान के समान है। संसार में ज्ञानी मनुष्य दूसरों को ज्ञान नहीं देता तो ज्ञान रूपी परमेश्वर उससे प्रसन्न नहीं रहते। जो मनुष्य रत्न रूपी ज्ञान से दूसरों को संतुष्ट करते हैं, उन मनुष्यों को भगवान ही समझना चाहिए। हे महामुनि, ऐसा कौन सा तप या व्रत है जिसके करने से मनोवांछित फल प्राप्त होता है, उसे हमें सुनाइए। हे मुनि श्रेष्ठ, आप वेद शास्त्र के ज्ञाता हैं, आपसे श्रेष्ठ दूसरा वक्ता और कोई नहीं है। आप वेद व्यास जी के शिष्य हैं। सूत जी बोले, हे मुनि श्रेष्ठ, तुम धन्य हो क्योंकि तुम सदैव लोक हित की बात सोचते रहते हो, तुम वैष्णव में अग्रणी हो। हे शौनक जी, मैं तुम्हें वह उत्तम व्रत बताता हूँ जिसको लक्ष्मीपति विष्णु जी ने नारद जी को बताया था। सावधानी से सुनो। एक बार एक बार नारद ऋषि प्राणियों के खैर खबर लेने मृत्यु लोक में आए। उन्होंने वहां देखा कि सब प्राणी अनेकों पीड़ाओं से अनेकों योनियों में अपने कर्मों के अनुसार दुख भोग रहे हैं। उनके दुखों को देखकर दुखी नारद ऋषि उनके उद्धार हेतु विष्णु लोक में गए। वहां देव ऋषि नारद चार भुजाओं वाले शुक्ल वर्ण के गले में वनमाला और हाथ में शंख चक्र धारण करने वाले विष्णु भगवान की स्तुति करने लगे। स्तुति कैसे करने लगे? तत्र नारायणं देवं शुक्लवर्णं चतुर्भुजं शंख चक्रधरं देवं वनमाला विभूषितम। स्तुति करने लगे नारद जी। और नारद जी बोले, वाणी और मन से अप्रत्यक्ष रूप वाले और अत्यंत शक्ति वाले आपको नमस्कार है। आपका न आदि है, न मध्य है, न अंत है। आप अत्यंत शक्तिशाली, निर्गुण और सगुण दोनों हैं। आप सब प्राणियों के जन्मदाता हैं और भक्तों के दुखों को दूर करने वाले हैं। आपको नमस्कार है। नारद के द्वारा अपनी स्तुति सुनकर भगवान विष्णु बोले कि तुम किस प्रयोजन से यहाँ आए हो, तुम्हारे मन में क्या है, हमें बताओ, हम उसका निष्कर्ष करेंगे। नारद जी बोले, मृत्यु लोक में समस्त प्राणी अनेक योनि में जन्म लेकर अपने कर, पाप कर्मों को भोग रहे हैं। हे भगवान, कोई ऐसा उपाय बतलाइए जिससे उनके कष्ट दूर हों। श्री भगवान हरि बोले, समस्त लोगों को प्राणियों के बारे में तुमने अच्छा प्रश्न पूछा है। मैं तुम्हें ऐसा उपाय बताता हूँ जिसके करने से प्राणी मोह माया के बंधन से छूट सकते हैं। जो व्रत स्वर्ग और मृत्यु में दुर्लभ है, उसे मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ। वह सत्यनारायण व्रत है, जिसको विधि विधान पूर्वक करने से इस लोक में सुख मिलता है और मोक्ष की प्राप्ति होती है। यह सुनकर नारद मुनि बोले कि इस व्रत के करने की विधि एवं फल को विस्तार पूर्वक मुझे बताइए। भगवान बोले, इस व्रत को करने से दुख, शोक आदि नष्ट हो जाते हैं। धन धान्य की वर्षा होती है, सौभाग्य और संतान की प्राप्ति होती है तथा सब जगह यश की प्राप्ति होती है। श्रद्धा और भक्ति पूर्वक किसी भी दिन शाम के समय भगवान सत्यनारायण का पूजन करें। भाई बंधुओं, ब्राह्मणों और साथ धर्म पूर्वक भगवान सत्यनारायण को नैवेद्य सहित भोग लगाना चाहिए। केले का फल, शुद्ध घी और गेहूं के आटे को भुनकर उनमें शक्कर या गुड़ मिलाकर नैवेद्य तैयार करना चाहिए। कथा सुनने वाले को नैवेद्य का प्रसाद देना चाहिए तथा ब्राह्मणों को दक्षिणा देकर संतुष्ट करना चाहिए। इसके बाद श्रोतागण भगवान सत्यनारायण को स्मरण करते हुए अपने अपने घर के जाएं। इस प्रकार व्रत करने से मनुष्य को मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। विशेष रूप से कलयुग काल में पृथ्वी पर इससे बढ़कर और कोई दूसरा उपाय नहीं है। बोलिए सत्यनारायण भगवान की जय। इतरेवा खंडे प्रथमो अध्याय श्री सत्यनारायण व्रत कथा संपूर्ण। बोले विष्णु भगवान की जय। श्रीमन नारायण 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 सजमन नारायण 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 श्रीमन नारायण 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 श्री नारायण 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 शिव नारायण नारायण नारायण। बोले श्री सत्यनारायण भगवान की जय।